ठीक है, देखिए भाई ये है parallelogram method. Parallelogram method में क्या होगा, और इसकी जो आमने सामने की जो साइड है वो इक्वल होती है। तो दो वेक्टर हमने लिए, ए वेक्टर और एक ये बी वेक्टर, दोनों के बीच का एंगल थीटा है और इसका जो रिजल्टेंट है वो आर है। ठीक है, ये बात सही है। नाम कुछ भी ले सकते हैं इनके, पी क्यू, ये टी डब्ल्यू एस। ये जो डब्ल्यू टी है अपने अपनी ओर से क्या किया, इसमें एक परपेंडिकुलर हमने खींचा था क्योंकि एक थोड़ा सा सीधा सा लगा, जिससे हम पाइथागोरस थ्योरम इसमें लगा सकते हैं। ये ट्रिग्नोमेट्री के रूल से क्यू टी निकाल लिया, जैसे cos theta is equal to base upon में हाइपोटेनियस, तो Q T is equal to B cos theta, और ये जो परपेंडिकुलर है ये W two B sine theta के बराबर है, क्योंकि sine theta is equal to perpendicular upon में हाइपोटेनियस। राइट ट्राइंगल है ये पी टी डब्ल्यू, इसमें हमने पाइथागोरस थ्योरम लगा दी, पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग ये वैल्यू रख दी भाई। भाई पी डब्ल्यू का स्क्वायर, पी टी का स्क्वायर, क्यू डब्ल्यू टी का स्क्वायर, यहाँ से देख सकते हो डायग्राम में जो पी टी है वो P Q plus Q T के रूप में यहाँ पे तोड़ा गया है और बाकी उसकी वैल्यू रख दी बी साइन थीटा। सबकी वैल्यू रखने के बाद इसको A plus B cos theta बैठेगा ये, उसका होल स्क्वायर ओपन करेंगे और इसे लिखेंगे उतने, तो ओपन होल स्क्वायर ओपन किया, सॉल्व किया, बी स्क्वायर कॉमन लिया, बी स्क्वायर जब कॉमन लिया तो cos square theta plus sine square theta बचेगा, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो हमारा फाइनली आ गया R square is equal to A square plus B square plus two A B cos theta. यहाँ से देखें ये अंडर रूट में पहुंचा दिया, तो जो फाइनली आ गया R is equal to under root में A square plus B square plus two A B cos theta. ठीक है, इसके बाद मान लीजिए जो रिजल्टेंट है, ये रिजल्टेंट मान लीजिए इसने कोई भी डायरेक्शन बना रहा, मान लीजिए अल्फा डायरेक्शन पे वो जा रहा है, तो हम लोग इसकी डायरेक्शन भी डिटरमाइन कर सकते हैं। ज़रा देखें डायरेक्शन कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, बहुत सिंपल तरीके से टेन के द्वारा दिखाएंगे तो tan theta is equal to tan alpha is equal to क्या होता है, परपेंडिकुलर यानी डब्ल्यू टी आएगा अपॉन में बेस यानी पूरा ये पी टी आ जाएगा। वैल्यू रखते हैं, डब्ल्यू टी की वैल्यू है बी साइन थीटा और पी टी की वैल्यू को हम तोड़ वैसी तरीके से तोड़ लेंगे जो हमने पहले लिखा, तो A plus B cos theta, A plus B cos theta, तो this is the direction of resultant. ठीक है, तो रिजल्टेंट की डायरेक्शन हमने टेन अल्फा से निकाल दिए, tan alpha is equal to B sine theta बटे में A plus B cos theta. अगर ये वैल्यू अगर हम इधर से निकालना चाहें लड़के तो हम इधर से भी निकाल सकते हैं। मान लीजिए इधर से ये बीटा है, मान लीजिए बी वेक्टर की डायरेक्शन से, तो उसके रूप में क्या आ जाएगा फॉर्मूला, हम यहाँ ऐसे बना सकते हैं टेन बीटा इज इक्वल टू, वैसे इनको चेंज कर दीजिए, ऊपर ए आ जाएगा ए साइन थीटा और नीचे आ जाएगा B plus A cos theta. ठीक है, तो हम यहाँ से दोनों ओर से बता सकते हैं रिजल्टेंट की डायरेक्शन ए वेक्टर से भी और बी वेक्टर से भी। आवाज़ आ रही है, माइक ऑफ रखिए।
चलिए इसके बाद देखें भाई, मान लीजिए ये डायरेक्शन हमने निकाल दी, हम ये रिजल्टेंट भी देख सकते हैं कि मैक्सिमम कब होगा और मिनिमम कब होगा, ठीक है। तो इन्हें हम स्पेशल पॉइंट्स कहते हैं। तो पहला पॉइंट स्पेशल पॉइंट में ये है कि मान लीजिए दोनों जो वेक्टर हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट में वो दोनों पैरेलल हैं, इफ कंडीशन हम मानते हैं बोथ आर पैरेलल, ठीक है भाई। दोनों जो वेक्टर हैं वो अगर वो पैरेलल हैं तो पैरेलल के केस में क्या होगा, दो, एक, एक दोनों ही इधर जा रहे हैं, ए वेक्टर इधर है और बी वेक्टर इधर, तो थीटा का मान उनके बीच का एंगल कितना होगा, जीरो डिग्री होगा। तो हम रिजल्टेंट देखना चाहेंगे तो R is equal to under root में फॉर्मूला लगाएँगे, A square plus B square plus two A B cos zero. Cos zero की वैल्यू मैक्सिमम होती है यानी वन के बराबर होती है, तो A square plus B square plus में टू ए बी, ठीक है। और ये अंडर रूट, इसे हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं और अंडर रूट लगा हुआ ऊपर तो सॉल्व करने पर आ जाएगा ए प्लस बी। तो इसे हम मैक्सिमम रिजल्टेंट कहेंगे। तो आर मैक्सिमम जो आएगा हमारा वो आएगा ए प्लस बी, ठीक है भाई, जो मैक्सिमम रिजल्टेंट होगा। सिमिलरली हम आ, अगर मान लीजिए दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो हम परपेंडिकुलर केस में भी देख सकते हैं। देख लीजिए अगर both are perpendicular, second case if both vector are perpendicular, perpendicular का ये सिंबल होता है, बाकी नहीं तो लिख दीजिए परपेंडिकुलर, ठीक है। अगर दोनों परपेंडिकुलर हैं यानी एक इधर जा रहा है बी वेक्टर मान लेते हैं, एक इधर जा रहा है ए वेक्टर मान लेते हैं, दोनों के बीच का एंगल कितना है नाइन्टी डिग्री है। तो इस केस में जो रिजल्टेंट होगा, क्योंकि कॉस नब्बे की वैल्यू तो जीरो होती है, कॉस नब्बे की वैल्यू जीरो होगी तो पीछे वाला पार्ट हट जाएगा, तो सिर्फ अंडर रूट में ये वाला पार्ट बच जाएगा ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, क्योंकि कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो, तो ये जो दोनों पार्ट होते हैं टू ए बी वाला वो जीरो निकल के आ जाएगा, ठीक है। और एक और है लास्ट केस इसमें, अगर बाय द चांस दोनों वेक्टर अपोजिट हैं तो उस केस को भी हम देख सकते हैं। अगर दोनों वेक्टर अपोजिट हैं तो उसका भी देख लीजिए थर्ड केस। थर्ड केस क्या है भाई, इफ बोथ आर अपोजिट, ठीक है, दोनों अगर अपोजिट हैं, एक इधर जा रहा है एक इस साइड में जा रहा है, एक वेक्टर ये और ये बी वेक्टर, बीच का एंगल 180 डिग्री, तो रिजल्टेंट में रख दीजिए कॉस 180 की जो वैल्यू होती है माइनस के वन होती है, तो रिजल्टेंट क्या होगा वही अंडर रूट में A square plus B square minus के टू ए बी हो जाएगा, क्योंकि कॉस मैं लिख देता हूँ कॉस 180 की वैल्यू जो होती है ना वो माइनस के वन होती है, तो जब हम इसे रखेंगे तो वो माइनस में आएगा, तो इसे हम लिख सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर से अंडर रूट खत्म, तो ये जो रिजल्टेंट आएगा इसे हम मिनिमम कहेंगे। तो जो मिनिमम रिजल्टेंट आता है अपोजिट के केस में वो ये आता है कि R minimum is equal to A minus one. Clear, note करो इसे। इसके बाद एक छोटा सा हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसका मान लीजिए एग्जाम्पल इस तरीके से है कि, अ, कोई एक पॉइंट है, उस पॉइंट पर दो फोर्स वर्क कर रहे हैं हमारे। सिंपल भाई, हम मैं इसी केस को दिखाना चाहूँगा मैक्सिमम फोर्स क्या होता है और मिनिमम, ठीक है। ज़रा तो इसको देख लेते हैं फटाफट।
जैसे देखें भाई यहाँ पे एक पॉइंट है, इस पॉइंट पे दो फोर्स वर्क कर रहे हैं, ठीक है, कैसे भी हो सकते हैं, इधर से या इधर से दो फोर्स वर्क कर रहे हैं। जो F1 है मान लेता हूँ मैं थर्टी न्यूटन है, और जो F2 है वो मैं मान लेता हूँ ट्वेंटी न्यूटन है। तो हमसे पूछेगा भाई मैक्सिमम फोर्स कितना होगा, तो मैक्सिमम निकाल लीजिए। मैक्सिमम कितना होगा, सिंपल भाई अभी हमने पढ़ा है रिजल्टेंट में क्या होता है, F one plus F two होता है, तो ऐड कर दीजिए थर्टी प्लस में ट्वेंटी, तो कितना आएगा फिफ्टी न्यूटन, ये मैक्सिमम फोर्स होगा। और अब आ जाइए मिनिमम फोर्स, मिनिमम फोर्स कितना होता है भाई, माइनस वाला अभी देखा था हमने, तो thirty minus twenty, clear, okay solve करेंगे तो ये टेन न्यूटन आ जाएगा। क्लियर है ना, नोट कर लो उसे। इस तरह का एक एग्जाम्पल था सिंपल सा।